अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हमारा टॉपिक है Why a change in speed of light causes refraction of light or bending of light. Students, अगर लाइट की नेचर के लिहाज से हम देखें तो हमारे पास दो तरह की थ्योरीज हैं। पहले थ्योरीज ये बिलीव करती है कि आपके पास लाइट समटाइम समटाइम्स वेव्स की तरह बिहेव करती है, और फिर जो particle wave theory, particle theory of light है, first is wave theory of light, the second one is particle theory of light. ये दोनों थ्योरीज ये बताती है कि लाइट के डुअल नेचर है स्टूडेंट्स। लाइट समटाइम्स कुछ एक्सपेरिमेंट्स जब किए गए, साइंटिस्ट ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए जैसा कि डिफ्रैक्शन, इंटरफेरेंस और कई तरह के मशहूर एक्सपेरिमेंट्स हैं फेमस साइंटिस्ट के, उनके अकॉर्डिंग लाइट जो है उसकी नेचर चेंज है। लाइट जो है समटाइम्स पार्टिकल की तरह बिहेव करती है, तो जिस uh, में पार्टिकल की तरह बिहेव करती है उसको हम पार्टिकल थ्योरी ऑफ लाइट कहते हैं। और पार्ट वेव लाइट जब समटाइम वेव की तरह बिहेव करती है उसको हम वेव थ्योरी ऑफ लाइट कहते हैं स्टूडेंट्स। अब ये जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं that will be from wave theory of light. हमने स्टूडेंट्स एक बीम ऑफ लाइट ले ली है, एक आप देख रहे हैं ये बीम ऑफ लाइट है, लुक एट that, ये बीम ऑफ लाइट है जो आ रही है और इस ग्लास स्लैब के अंदर एंटर हो रही है। ओके, सो जब ये बीम ऑफ लाइट यहाँ से ओब्लिकली फॉल करती है एट एन एंगल बाउंड्री के ऊपर, अनदर मीडियम के बाउंड्री के ऊपर फॉल करती है, तो आपके पास जो एक पार्ट होता है लाइट वेव का, एक पार्ट यानी ये वाला पार्ट, मैं थोड़ा सा इसको इस पार्ट की बात करें, ये निचला वाला पार्ट जो लाइट वेव का स्टूडेंट्स वो आपके पास एंटर हो जाता है। तो सबसे पहले जैसा पार्ट एंटर हो जाता है तो चूंकि ग्लास स्लैब की हम बात कर चुके हैं, इसके अंदर speed of light जो है वो कम होती है एयर की निस्बत, तो साथ ही आपके पास लाइट वेव्स जो है उनकी स्पीड डिक्रीज हो जाती है, कम हो जाती है। एंड अगेन uh, क्या होता है कि जब ये जिसका सेकंड पार्ट है, ये कंप्लीट पार्ट जब एंटर हो जाता है तो कंप्लीट पार्ट की स्पीड जो है वो डिक्रीज कर जाती है ग्लास स्लैब के अंदर। चूँकि एयर में जब तक बीम ऑफ लाइट थी बड़ी स्पीडली ट्रेवल कर रही थी, लाइट वेव्स स्पीड के साथ ट्रेवल कर रही थी, जैसे ही ये बीम ऑफ लाइट इस ग्लास स्लैब के बाउंड्री में फॉल की है, you can observe इसकी स्पीड में काफ़ी कमी हो गई है और वेव लेंथ भी आप देख रहे हैं कंसेक्टिव वेव्स का जो वेव लेंथ है वो भी डिक्रीज कर गया है। और अगर आप यहाँ पे वेव लेंथ की बात करें, इस केस में ये वेव लेंथ अच्छा खासा ज़्यादा है इस वेव लेंथ की निस्बत, ओके, यहाँ पे आपके पास जो वेवलेंथ है वो एयर के लाइट वेव्स की, एयर के अंदर जब लाइट वेव्स ट्रेवल कर रही थी उसकी निस्बत यहाँ पे वेवलेंथ डिक्रीज़ कर गया, स्पीड ऑफ, अ, लाइट भी ग्लास स्लैब के अंदर डिक्रीज़ कर गई है। इसलिए मैंने लिख रखा है students, the speed of light wave on one side of beam of light, the speed of light wave on one side of beam of light changes a little before the change in speed of light on its other side causes a change in direction of light. यानी जैसे ही आपके पास, चूंकि ये यूं आ रही है वेव्स, तो इसके दो साइडें हैं, एक ये साइड है और एक ये साइड है, ये दो साइडें हैं। जो वाली साइड फर्स्ट एंटर होगी ग्लास बाउंड्री के अंदर, वो लिटरली माइनर सी चेंज कर जाती है उसकी स्पीड। जो फर्स्ट साइड एंटर होती है उसकी स्पीड में चेंज आ जाता है। ये देखिए इसकी फर्स्ट साइड है ये, और ये इसकी सेकंड साइड है। तो लाजमी सी बात है अगर ये वेव्स ऐसे आ रही है तो इसकी ये, जैसे पेंसिल से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, इसकी ये वाली साइड पहले इस ग्लास स्लैब के अंदर एंटर होगी और इसकी जो ये वाली साइड है ये बाद में एंटर होगी students. It will be second and that will be first, that side will be first. इसलिए मैंने लिख रखा है कि जो फर्स्ट साइड एंटर होगा इस ग्लास स्लैब के अंदर, साथ ही आपके पास क्या हो जाएगी, स्पीड एंड लाइट में चेंज आ जाएगा। ओके, इसी तरीके से जो अदर साइड है it will be also slightly change, but first change आएगा वो फर्स्ट साइड में आएगा। सो that's why हम, अ, ये कह सकते हैं कि जब पॉइंट ए के ऊपर, अ, सबसे पहले तो हमें फैक्ट याद रखना पड़ेगा कि light waves travel faster in air but slower in glass. इसी तरीके से आपके पास जब, अ, consisting of light ray travelling fall की गई, अ, ग्लास स्लैब के ऊपर, तो आपके पास एक किसी एंगल पे फॉल की है ये। आप अगर इसके लेफ़्ट साइड से देखें तो लेफ़्ट साइड पे जो बीम ऑफ लाइट रीच कर रही है ग्लास स्लैब पे, जिसको मैं पॉइंट ए कह सकता हूँ, this is your point A. Left side पे जो ओब्लिकली फॉल की है जिस एंगल पे, तो आप देख सकते हैं उसकी स्पीड में डायरेक्ट चेंज आया। तो जो रेस्ट ऑफ लाइट वेव है ये वाली, ये, ये तो पहले फॉल की है ना, जो रेस्ट ऑफ लाइट रे है एग्जैक्टली पॉइंट बी पे जब फॉल करेगी it will also, uh, little change. Students look at that, यहाँ पे भी लिटिल चेंज आ गया जब एक ग्लास स्लैब में एंटर हुई है, बट फर्स्ट ये एंड, एंड ये साइड एंटर हुई है। दैट्स वाई हम लिख सकते हैं speed of left side of beam of light is reduced a little before its right side. Students, therefore the direction of light change और bending of light occur on entering the slab, this glass slab. यानी आपके पास जो जैसे जैसे आपके पास राइट साइड से ग्लास स्लैब में एंटर हुई है, साथ साथ ये क्या हो जाती है, इस साइड पे ये डिक्रीज कर जाती है, रिड्यूस हो जाती है ये जो रिडक्शन है, और इस साइड पे ये बढ़ जाती है, इस साइड पे ज़्यादा बढ़ जाती है। फिर जैसे ही ग्लास स्लैब से ये बीम ऑफ लाइट वेव बाहर आती है स्टूडेंट्स, ये अगेन क्या हो जाती है, स्पीडली फास्ट हो जाती है, अपने normal three multiply ten to power eight metre per second पे ट्रेवल करती है स्टूडेंट्स। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे light wave on this side, इस साइड पे जो लाइट वेव एंटर हुई इस साइड ए पे, light wave on this side a beam of light reach the glass first and slow down. Look at that, यहाँ बड़ी स्पीडली आ रही थी। मैं इसको अगर ऐसे बनाऊँ तो मेरा ये एज जो है, इस एज के साथ ये पेंसिल टच हो रहा है, यानी इसी तरह इस वेव का एज भी जो है इस साइड का, साइड ए का टच हुआ है, तो आपके पास लाइट रीच करती है ग्लास फर्स्ट पे एंड स्लो डाउन हो जाती है। सेकेंडली मैंने यहाँ क्या लिख रखा है, ऐसे ही आप देखेंगे जब मैं ऐसे लाइट रे आ रही है, लुक एट that, आप देखिएगा पेंसिल का जो ये है लेफ्ट साइड, ये वाली, ये पहले बाहर आई है और ये जो इसकी राइट साइड है अभी भी ग्लास स्लैब के अंदर है स्टूडेंट्स, लुक एट that. तो आपके पास जो इसकी लेफ्ट साइड है इसके बारे में मैंने लिख रखा है, light waves on this side of beam of light come out of glass and hence speed of first. Exactly आपके पास जो लेफ्ट साइड है ये पहले बाहर आई, लुक एट that, मैं अगेन ऑब्जर्व कराता हूँ, ये पेंसिल ऐसे आ रही है, इसको आप एक बीम ऑफ लाइट समझे, सपोज करें इस ग्लास स्लैब में से इसका लेफ्ट साइड पहले बाहर आया, राइट साइड अभी भी एन है, ये बीम ऑफ लाइट अभी भी अंदर है, तो जो इसकी लेफ्ट साइड बाहर आती है स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पीड अप हो जाएगी आपके पास लाइट वेव्स, क्योंकि इसकी ये वाली साइड जो है वो एयर मीडिया में आ चुकी है, जिसमें speed of light glass slab की निस्बत बहुत ज़्यादा है। आप जानते हैं कि इन दोनों मीडिया के एयर एंड ग्लास स्लैब के अंदर speed of light change है। इसके अंदर एयर के अंदर three multiply ten power eight metre per second में ट्रेवल करती है और ग्लास के अंदर two multiply ten to power eight metre per second में ट्रेवल करती है। सो स्टूडेंट्स, ये थी कुछ आपके पास समरी, जिसमें हमने ये देखा कि जब लाइट मूव करती है एयर से ग्लास के अंदर तो क्या-क्या होता है, स्पीड उसकी डिक्रीज कर जाती है और उसकी वेवलेंथ भी डिक्रीज कर जाती है। इसको आप कह सकते हैं वेवलेंथ, मैं इसको लैम्डा कह देता हूँ। ओके स्टूडेंट्स, और यहाँ पे जो वेवलेंथ है आप देख सकते हैं ये बहुत कम है। इसी तरीके से आप ये भी कह सकते हैं सेकेंड एंड पे कि जब लाइट वेव्स बाहर आती है तो जो वेवलेंथ पहले डिक्रीज की होती है और जब लाइट वेव ग्लास से एयर में आती है then wavelength आप देख सकते हैं ये अगेन इंक्रीज कर जाती है।
आप देख सकते हैं इस वेवलेंथ की निस्बत इस वेवलेंथ को देखा जा सकता है। स्टूडेंट्स हमारे पास यहाँ डिक्रीज़ कर गई है। सो, ये था आपके पास reason that why a change in speed of light causes refraction of light. That's a summary. Thanks a lot for watching. Stay tuned by my channel for next coming video. Thanks.